हेलो गाइज वेलकम तो टेकियासरी इडिप चनल और गाइज अगर आपको पुछे के कोई मीड रेंज में सबसे बेस स्माटफोन कौन सा है तो गाइज यहाँ पर मैं दो ही फोन का नाम ले तो मी एवन और एक ऑनर 7X बट गाइज यहाँ पर कॉंपेडिशन में एक और एक स कό्न सा बैठर और इंडू फोन में क्या दिफ्रेंस है और आपके लिए दौनए फोन में से कौन सा बैथर रहए गा सब चली स्टाट करते हैं में आब FRED당 करते कर स्पथ सब ह morph पहले बात करते हैं यहाँपर दोनिक फोन की मिलेगा और बात करते ऊनलम इन एक 64 GB प्लस 4 GB model प्राइजिंग रखी जाएगी 32 GB विरेंट की 11-12 रुपे और जो 64 GB विरेंट उसकी प्राइजिंग रखी जाएगी 13-14 रुपे प्राइज यहां पर आपको 64 GB विरेंट है जो 4 GB RAM के साथ में आते हैं प्राइजिंग 14 रुपे और आफर में आपको 13,000 में बहुत सी बार देखने को मिल जाते हैं तो दोनों में से कौन सा फोन आपके लिए पैटर है तो चली विडियो स्टाट करते हैं सबसे पहले बात करते हैं यहांपर दोनों में नहीं देखने को मिल जाएगा और पूरा आपको से सीरियस दी बताओ तो गाई धोनेई बील कॉलिटी बहुत या पको प्रिमियम मिलेगी मतलब यह प्राइफ प्राइफ प्राइप प्राइपे आपको यह दोनों फोन से अच्छी बील कॉलिटी आपको देखने को नहीं मिलेगी बात करते हैं, यहाँ पर दोने फोन के डिस्प्ले की, यहाँ पर दोने का कॉंसेट भी बहुत ही अलगे, यहाँ पर Honor 9 Lite की बात करते हैं, 18-9 का expect ratio वाला डिस्प्ले मिलेगा, आपको top bottom sides में बहुत ही कम bezel मिलेगे, screen size की बात करते हैं, यहाँ पर आपको 5.65 इंच का डिस्प् की तो यहाँ पर आपको normal, basic, 16-9 का expect ratio मिलेगा, bezel अच्छे खासे top और bottom में मिलेगे, 5.5 इंच का यहाँ पर डिस्प्ले है, और full HD resolution है, 1920 by 1080p वाला और 2.5D curve glass भी मिलेगा, और Corning Gorilla Glass 3 का protection आपको Mi A1 में देखने को मिल जाएगा, डिस्प्ले दोने में से कौन सा अच्छा रह रहने वाले, डिस्प्ले दोने ही बहुत ही sharp, clear और bright रहने वाले, color saturation भी दोने ही फोन का बहुत अच्छा रहने वाले डिस्प्ले का, यहाँ पर अगर आप trend की बात करें, नए trend की तो यहाँ पर आपको honor में थोड़ा better मिल जाएगा, trend के हिसाफ से, और जो footprint जो रहने वाले overall जो honor 9 light का बहुत ही कम रहेगा, बड़े डिस्प्ले होने के बाउचूद, यहाँ पर आपको फूट्प्रिंट है वो बहुत ही कम रहने वाले, 18-9 के एसपर ratio के बदौलत, guys यहाँ पर आपको डिस्प्ले दोने ही फोन का अच्छा मिलेगा, but 18-9 का डिस्प्ले में अभी क गिगार्ट पर मैक्स लॉक कराएं, जीप्यू की बात करते तो, guys, यहाँ पर आपको माली का टी एठटी MP2 का जीप्यू मिल जाएगा, और, guys, बात करते हैं, मी एवन के प्रोसेसर और जीप्यू की, तो, guys, यहाँ पर आपको मिल जाएगा, कॉल कॉम स्नैप्देंगल 625 का प्रोसेसर, जीप्यू की बात करते हैं, जीप्यू की बात करते हैं, यहाँ पर आपको आपको अट्रीनो का 506 का जीप्यू देखने को मिल जाएगा, तो, guys, दोनों में से कौन सा प्रोसेसर और जीप्यू अच्छ है, प्रोसेसर दोने ही बहुत ही पावर एफिशेंट है, आपको कोई प्रोब्लम नहीं होएंगी, अच्छे खासी गेमिंग वगरा भी आप कर लोगे, तो, guys, high-end game, high settings में खेलोगे, तो, आपको Mi A1 में ज्यादा बेटर परफोर्मेंस मिलेगी, as compared to on and 9 light के, प्यूंकि जो एट्रिनो का 506 का GPU है, वो Mali 830 MP2 GPU से slightly better है, तो, gamer अगर जादे ही गेम खेलता हो, high settings में, तो, Mi A1 में आपको slightly better performance मिलेगी, as compared to on and 9 light से, बात करते हैं, यहाँ पर दोने फोन के RAM और storage की, तो, guys, जैसे के Mi A1 एक ही विरेंड में आता है, तो, honor का भी एक ही विरेंड से compare करेंगे, 64GB मिल जाएगा, और 4GB RAM मिल जाएगी, और दोने फोन में आपको dual camera का setup मिल जाएगा, 13, plus 2 megapixel का, 13 megapixel का जो camera आपका primary shooter है, 2 megapixel का जो camera है, वो आपको bokeh mode, या बो सक्ते हो portrait mode के लिए, यहाँ पर लगाएगा है, वहीं बात करते हैं, Mi A1 के camera setup की, तो, guys, again, यहाँ भी आपको dual camera का setup मिल जाएगा, 12 megapixel के आपको dual camera का setup मिल जाएगा, as well as portrait mode वगरा भी आप इसमें भी ले सकते हो, front facing camera की बात करते हो, honor 9 light में आपको front में भी dual camera का setup मिलेगा, 13, plus 2 megapixel, वही setup है, 13 primary camera है, 2 megapixel का depth sensing के लिए दिया हुआ है, वहीं बात करते है, Mi A1 के camera की, तो, 5 megapixel का आपको single camera मिलेगा, और, guys, चारो camera आपका 1080p में video recording कर सकता है, friend as well as back, दोने ही phone का 1080p में, max to max record कर सकता है, but, guys, Mi A1 में आपको 4K video recording का support मिलता है, जो कि आपको honor 9 light में नहीं मिलेगा, और, guys, दोनों में से camera कौन सा अच्छा रहने वाल है, rare camera, अगर आप बात करो, picture quality की तो, दोने ही camera, rare camera, दोने हो का ही अच्छा रहेगा, portrait mode के, अगर आप specially बा अपने हो, दोने ही phone में आपको बहुत ही अच्छी मिलेगी, front facing camera definitely यहाँ पर comparison ही नहीं है, आपको honor 9 light में बहुत ही अच्छा camera मिलेगा, mi A1 का यार मताब बहुत average सा camera है, तो rare camera की बात करते हो, दोने ही phone का आपको अच्छा मिलेगा, but, portrait mode अगर आप आपको बहुत अच्छा detail वाला च्छी है, तो mi A1 better रहेगा, front facing camera definitely आपको honor 9 light में आपको better मिलेगा, यहाँ comparison ही नहीं है, बात करतेगा इस दोने ही phone के sensors की, यहाँ आपको दोने ही phone में सभी तरीके sensor मिल जाते, accelerator sensor, proximity sensor, embed light sensor, gyroscope mi A1 में मिलेगा, honor 9 light में आपको नहीं मिलेगा, fingerpin sensor आपको दोने ही phone में capable है, honor की तरफ से एक skin आती है, theme बगरा हर चीज़का आपको support मिल जाएगा, बात करतेगा, mi A1 के android version और UI की, तो guys अभी तो उसका Oreo का update mi A1 के लिए भी roll out होना शुरू हो चुका है, और stock android आपको देखने को मिल जाएगा, android 1 का साथ में collab है, तो 2 साल, 3 साल आपको update लेने की tension ह नहीं है guys, update आपको regularly बहुत ही quick आएगे, mi A1 में, तो depend करता है, आपको stock android पसंदे या customization वाली skin पसंदे, उसके हिसाथ साथ सेलेक करके ले सकते हो, battery life की बात करते हो, battery life भी बहुत ही similar, आपको दोना phone में मिल जाएगी, आपको online light में आपको 3000 mh की battery मिलेगी, fast charging का support नहीं है, mi इन वाली दोनों ही phone में देखने को मिल जाएगी, क्योंकि जो chipset दोनों ही phone में use करागी है, बहुत ही power efficient है, as well as guys, 1080p का resolution डिस्पले है, तब को जो battery performance है, दोनों में आपको similar, normal to more reduce पे आपको एक दिन का battery backup मिल जाएगा, दोनों ही phone से, तो guys, यह था दोनों ही phone का comparison, तो guys, दो आपको glass वाली body वाला पसंदे phone, selfie camera आपको लिए highest priority है, as compared to customization वाला आपको skin चीए, और आपको 18-9 का expect ratio पसंदे, तो आप honor 9 light ले सकते हो, me A1 किन लोगों के लिए, तो guys, आपको stock android पसंदे, as well as, आपको sound quality बहुत अच्छी चीए, plus यहाँ पर आपको portrait mode निकालते है, वो भी आपको बहुत अच्छा अच्छी है, और guys, यहाँ पर आपको overall एक MI as a brand अगर आपको पसंदे, तो आप me A1 ले सकते हो guys, मैं मेरी बात करो, तो मुझे तो दोनों ही device पसंदे, but depend करता है, आपको आपको दोनों में से concept better लगते है, जरूर से नीचे comment section में बताईए, best buy link भी नीचे description में दे दूँगा, वहाँ से जाका purchase कर सकते हो, चैनल को थड़ी help हो जाएगी, और मुझे जरूर से बताईएगा, और आपकी कोई भी question query है, मुझे comment section में पूछेगा, सब का reply देनकी कोशिश करूँगा, price point को देखते हुए, दोनों device सबसे best है, दोनों में से आप कोई भी device ले सकते हो, तो guys, अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो like, share, subscribe करना मत बुलना, मिलता आपसे से कले किसी वीडियो में है, जब तक के लिए, thank you